Mysweethomeanddecor channel पर आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स। तो चलिए आज बना लेते हैं इंस्टेंट gulabjamun झटपट से। बाज़ार से हम कई तरीके के पैकेट लाते हैं, लेकिन कभी-कभी वो हमसे अच्छे तरीके से नहीं बन पाते। तो यहाँ पर मैंने आपको थोड़े से टिप्स और ट्रिक्स बताई हैं कैसे आप अपने gulabjamun सारे सॉफ्ट, टेस्टी और किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 200 ग्राम के करीब instant mix gulab jamun mix powder. तो अब हम इसको एकदम सॉफ्ट डो कैसे बना लेंगे एक बार हम देख लेते हैं। तो इसको हम गूंद लेंगे अभी दूध से। दूध यहाँ पर मैंने ले लिया है 1 कप। तो थोड़ा थोड़ा डालकर हम इसको गूंद लेंगे। इस तरीके से आप बनाएंगे तो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी वाले gulabjamun बनेंगे। तो हम इसको उंगलियों से प्रेस नहीं करेंगे, सिर्फ मिक्स करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा दूध हम इसमें ऐड कर रहे हैं और थोड़ा ऐड कर लेते हैं इसमें, और इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे फिर से। देखिए अब ये बराबर हो चुका है। तो हमको डो को ऐसे मिक्स करना है, गूंथना नहीं है बिल्कुल भी, वरना ये बिल्कुल हार्ड हो जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने धीरे धीरे इसमें दूध ऐड करके आटे को मिक्स कर लिया है, गूंथा बिल्कुल नहीं है। तो अब मैं यहाँ पर एक क्लॉथ को अच्छी तरीके से निचोड़ के इसको 5 मिनट तक ढक के रख दूंगी। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 800 ग्राम्स के करीब शुगर। तो इसी में शुगर के बराबर हम पानी डालकर इसको एक तार की चाशनी आने तक हम इसको उबाल लेंगे। तो चलिए चाशनी बनाना शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने पानी ले लिया है, इसमें मैं डाल ले रही हूँ चीनी। तो चीनी के बराबर ही हम पानी ले लेंगे, जितना चीनी लेंगे उस हिसाब से हम पानी ले लेंगे। और इसको एक बार हम मिक्स कर लेंगे और इसकी एक तार की चाशनी हम बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए अभी चाशनी हमारी उबल रही है।
अभी इस टाइम पर हम इसमें ऐड कर लेंगे 3 इलायची के बीज मैंने क्रश कर लिए हैं, वो हम इसमें ऐड कर लेते हैं। तो 5 मिनट हो चुके हैं, हम अभी गोले बना लेते हैं इसके। तो देखिए कितना सॉफ्ट डो तैयार हुआ है हमारा। तो हम थोड़ा थोड़ा ले लेंगे, बहुत छोटे छोटे गोले बना लेंगे और इसे हम लगा लेंगे हथेली पे थोड़ा सा घी। घी लगाने से बहुत सॉफ्ट और स्मूथ बनते हैं गोले और टूटेंगे बिल्कुल नहीं। तो गोल गोल गोले हम ऐसे बना लेंगे। आपको जिस शेप में चाहिए उस शेप में आप बना सकते हैं। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। देखिए इस टाइप से हम गोल गोल गोले बना लेंगे, एक ही साइज़ के बना लेंगे छोटे छोटे। और सारे मैं ऐसे ही बना लूँगी। एक और आपको दिखा देती हूँ, इतना क्वांटिटी काफ़ी होगा। तो थोड़ा सा हथेली पे हम घी लगा लेंगे इस पे, क्योंकि ये जब ऑयल में हम डालेंगे तो ये डबल हो जाता है, इसका शेप जो है बड़ा हो जाता है। तो इतने साइज़ का हम बना लेंगे तो अच्छे से बड़े हो जाएंगे, करेक्ट एकदम साइज़ में आ जाएंगे। तो चलिए सारे मैं ऐसे ही बना लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, एक तार की चाशनी बिल्कुल तैयार है हमारी। अब हमने यहाँ पे रख लिया है ऑयल। ऑयल होगा जब गर्म, हम फ्राई कर लेंगे हमारे gulabjamun. तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर gulabjamun फ्राई करने के लिए डाल लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से इसको ओवल शेप में बना लिया है। ऐसे भी बहुत अच्छे लगते हैं, आप जिस शेप में चाहे उस शेप में बना सकते हैं। देखिए बचे हुए gulabjamun भी इसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे और इस टेक्निक से बना लेंगे तो ये टूटेंगे भी नहीं बिल्कुल और बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। देखिए गोल गोल gulabjamun कितने अच्छे से बन रहे हैं। इनको इस तरीके से चम्मच से हम चलाते रहेंगे ताकि ये इवनली कलर आ जाए, चारों तरफ से समान रंग आ जाएगा इनका। हम इस टाइप से इनको चलाते रहेंगे तो तो हल्के हाथ से हम इनको चला लेंगे और एकदम मीडियम फ्लेम में ही हम इनको कुक कर लेंगे। ऐसे छोटी छोटी ट्रिक से हमारी जो मिठाइयाँ हैं बहुत ही डिलीशियस बन जाती हैं और दिखने में भी बहुत सुंदर लगती हैं, बिल्कुल हलवाई जैसी। देखिए धीमी आंच पे हमने इनको फ्राई कर लिया है और थोड़ी देर ये फ्राई होंगे और बहुत ही सुंदर कलर आ जाएगा इनका। उसके बाद हम इनको निकाल के चाशनी में डाल लेंगे। देखिए हमारे gulabjamun सारे अभी तैयार हो चुके हैं एकदम इवन कलर में। इसको हम चाशनी में डाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इंस्टेंट gulabjamun इस तरीके से बना लेंगे तो कितने सॉफ्ट और स्मूथ बने हैं, बिल्कुल बाजार जैसे, और दिखने में भी बहुत सुंदर लग रहे हैं, गोल गोल, और एक भी gulabjamun फूटा या टूटा नहीं है। तो आप भी इस छोटी छोटी ट्रिक्स यूज़ कीजिए और ऐसे सॉफ्ट और टेस्टी gulabjamun घर पे इजीली बनाइए। और कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कर देना और मेरे नए फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और सब्सक्राइब करने के बाद साइड में जो बेल बटन है उसे ज़रूर हिट कर देना ताकि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप मेरी वीडियो को वॉच कर सकें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ, तब तक के लिए eat healthy and stay healthy. Bye bye. Thanks for watching my video friends.